हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक आप सभी का स्वागत करता हूँ Namaste DSA के एपिसोड 22 में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग इंट्रोडक्शन टू लिंक लिस्ट देखने वाले हैं। आखिर हम लोगों को एरे के साथ प्रॉब्लम क्या है, एरे data structure यूज करने से हमें क्या-क्या नुकसान होते हैं और वो हम लोग लिंक लिस्ट की मदद से किस प्रकार ओवरकम कर पाते हैं, ये हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो एंड तक जरूर देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। तो दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं कि हम लोग जो एरे data structure यूज करते हैं उसके साथ प्रॉब्लम्स क्या है। तो problems with array data structure. तो दोस्तों हमें पता है in array size is fixed and pre allocated, ठीक है। जब भी हम लोग एरे बनाते हैं, मान लो अगर हमें इंटीजर स्टोर करने हैं तो दोस्तों मुझे अगर 10 इंटीजर स्टोर करने हैं तो देखो ये साइज फिक्स है, मैं इसमें 10 ही एलिमेंट इंसर्ट कर सकता हूँ, ठीक है। मुझे अगर 15 एलिमेंट इंसर्ट करने हैं तो दोस्तों मैं इसमें नहीं कर सकता, मुझे दोबारा एरे बनाना पड़ेगा जिसकी साइज मुझे फिर से 15 बनानी पड़ेगी। और दोस्तों यहीं पे मैं अगर बात करूँ, मुझे सिर्फ एक ही एलिमेंट स्टोर करना है, ठीक है। मान लो मैंने अगर 10 साइज का एरे डिक्लेयर किया और सिर्फ मैंने एक ही एलिमेंट स्टोर किया तो दोस्तों जो 9 एलिमेंट को स्टोर करने की जो स्पेस है वो ऐसे ही खाली रहती है और वो हम लोग जिसे बोल सकते हैं कि वो वेस्ट हो जाती है। तो दोस्तों इ-, इस प्रकार ये जो है एक एरे का डिसएडवांटेज है कि साइज फिक्स होती है और हमें प्री एलोकेट करना पड़ता है। यहाँ पे देखो हम लोग पहले ही एलोकेट कर देते हैं उतने ब्लॉक्स ताकि हमें एलिमेंट स्टोर करने पड़े। अब देखो दोस्तों वर्स्ट केस इंसर्शन की जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो ऑर्डर ऑफ एन है, ठीक है। मान लो वर्स्ट केस कब आती है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बात करता हूँ मैं, अगर देखो मेरे एरे में 5, 10, 20, 30 एलिमेंट प्रेजेंट है और दोस्तों मुझे अगर देखो यहाँ पे एक एलिमेंट इंसर्ट करना है, यहाँ पे मुझे दो को इंसर्ट करना है, तो दोस्तों यहाँ पे मुझे अगर दो को इंसर्ट करना होगा तो दोस्तों उस केस में मुझे ये सारे एलिमेंट को यहाँ पे शिफ्ट करना पड़ेगा, ठीक है। शिफ्ट करने के बाद ही हम लोग यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो ऑपरेशन है ये ऑर्डर ऑफ एन का है, ठीक है। तो बहुत टाइम ज़्यादा लगता है हमें इंसर्शन और डिलीशन के लिए। सेम बात आती है डिलीशन की। अगर दोस्तों मुझे मान लो ये 5 डिलीट करना है तो दोस्तों फिर से मुझे ये 10, 20, 30 ये जो है सारे लेफ्ट साइड शिफ्ट करने पड़ेंगे। दोस्तों यहाँ पे मैंने वही लिखा है कि insertion and deletion at beginning और मिडल इज कॉस्टली, ठीक है। कहीं पे भी करें हमें सिर्फ क्या करना पड़ता है तो एलिमेंट को शिफ्ट करना पड़ता है। तो दोस्तों ये एक एरे का डिसएडवांटेज है। दोस्तों ये प्रॉब्लम को हम लोग लिंक लिस्ट की मदद से किस प्रकार ओवरकम करते हैं ये अब हम लोग देखते हैं। दोस्तों यहाँ पे देखो इंट्रोडक्शन टू लिंक लिस्ट। अब देखो दोस्तों जैसा हमारा एरे एक लीनियर data structure होता है, वैसे ही हमारा linked list भी लीनियर data structure होता है। अब दोस्तों आप लोग बोलोगे कि भाई दोनों सेम ही हुए हैं ना, दोनों में डिफरेंट बात क्या है? तो देखो दोस्तों डिफरेंट बात आती है यहाँ पे, it can be stored in any random location. ठीक है, अगर मैं एरे की बात करूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं लिखता हूँ, मैं अगर एरे की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पे मान लो मैंने ये तीन एलिमेंट अगर स्टोर करे हैं, टेन, ट्वेंटी और थर्टी। अगर मान लो बेस एड्रेस अगर इसका ठीक है थाउजेंड है, दोस्तों अगर मुझे बताना होगा कि ट्वेंटी कहाँ पे स्टोर है तो दोस्तों मैं सिंपली बता सकता हूँ कि वो वन थाउजेंड एंड फोर पे स्टोर है। ठीक है, यहाँ पे मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि मेरा जो इंटीजर है वो फोर बाइट लेता है। ठीक है, अब दोस्तों अगर मैं बात करूँ थर्टी की तो दोस्तों थर्टी स्टोर होगा वन थाउजेंड और एट एड्रेस पे। दोस्तों इसे हम लोग क्या बोलते हैं, तो इसे हम लोग बोलते हैं कॉन्टिग्यूअस एलोकेशन बोलते हैं। तो दोस्तों एरे के केस में इस प्रकार का एलोकेशन होता है। मान लो अगर मेरी मेमोरी कुछ इस प्रकार की है, ठीक है, यहाँ पे मान ले मान लेते हैं हमारी मेमोरी कुछ इस प्रकार की है और यहाँ पे हम लोग मैक्सिमम टेन एलिमेंट स्टोर कर सकते हैं ये या ये वाली जगह पे। और दोस्तों मुझे अगर ट्वेंटी एलिमेंट स्टोर करने हैं तो दोस्तों ये ये वाली जगह पे जो है हम लोग स्टोर नहीं कर सकते एरे के केस में, क्योंकि दोस्तों हमें कॉन्टिग्यूअस ब्लॉक चाहिए, कितने, तो ट्वेंटी ब्लॉक्स चाहिए। लेकिन दोस्तों वैसा हम लोग Linked List के साथ नहीं होता। Linked List हम लोग किस प्रकार स्टोर कर सकते हैं, मान लो अगर हमारा फर्स्ट एलिमेंट थाउजेंड पे स्टोर है तो दोस्तों दूसरा एलिमेंट हम लोग कहीं पे भी स्टोर कर सकते हैं। मान लो मैंने 500 एड्रेस पे स्टोर किया, तीसरा एलिमेंट मान लो मैंने 4000 एड्रेस पे स्टोर किया। अब दोस्तों इस प्रकार हम लोग कहीं पे भी इसे स्टोर कर सकते हैं। अब दोस्तों Linked List का स्ट्रक्चर कैसा होता है, उसमें क्या-क्या होता है, जैसे कि डेटा होता है, पॉइंटर होता है। तो दोस्तों ये सब जो है हम लोग अगली वीडियो में देखेंगे जब हम लोग Linked List को इम्प्लीमेंट करेंगे। यहाँ पे आपको एक ही बात ध्यान में रखनी है कि दोस्तों ये जो है ये कॉन्टिग्यूअस लोकेशन पे स्टोर नहीं होते, ये कहीं पे भी स्टोर होते हैं। और दोस्तों इसे हम लोग कनेक्ट करते हैं, कैसे कनेक्ट करते हैं ये सब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखो, it can be store in any random location, ठीक है, no need to store it in contiguous memory location. ठीक है, एरे की तरह हमें इसे कॉन्टिग्यूअस मेमोरी लोकेशन में बिल्कुल भी स्टोर नहीं करना पड़ता। अब दोस्तों यहाँ पे देखो, we can insert delete items efficiently. Efficiently से मेरा मतलब क्या है, देखो मुझे अगर यहाँ पे मान लो मुझे एक न्यू एलिमेंट इंसर्ट करना है तो दोस्तों मैं क्या करूंगा, देखो ये वाली लिंक यहाँ पे कर दूंगा और ये वाली लिंक यहाँ पे कर दूंगा और ये लिंक ब्रेक हो जाएगी। तो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग कितने इजीली मैं यहाँ पे इंसर्ट और डिलीट कर सकता हूँ। तो दोस्तों इस प्रकार हम लोग एफिशिएंटली इंसर्ट और डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। और बहुत ही इंपॉर्टेंट और खास पॉइंट है Linked List के साथ तो दोस्तों, no need to pre allocate memory, ठीक है, हमें किसी भी प्रकार की प्री एलोकेट करने की जरूरत नहीं पड़ती। जब भी हमें न्यू नोड या फिर न्यू एलिमेंट इंसर्ट करना है तो हम लोग उसे कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत सारे ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है linked list के रिगार्डिंग। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि ये जो मैंने यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाया है वो किस प्रकार बनता है और linked list को हम लोग किस प्रकार इंप्लीमेंट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सिर्फ आपको ये ध्यान में रखना है कि एरे data structure के साथ क्या प्रॉब्लम्स आ रही थी और हमने linked list की मदद से उसे किस प्रकार ओवरकम किया, ठीक है। बेशक दोस्तों एरे के कुछ अपने एडवांटेजेस है, linked list के कुछ अपने एडवांटेजेस है, ठीक है। एक और मेन डिफरेंस है कि दोस्तों जो हम लोग स्टैक और क्यूज इंप्लीमेंट करते हैं, ठीक है, वो हम लोग या तो एरेज की मदद से करते हैं या फिर linked list की मदद से करते हैं, ठीक है। अब देखो दोस्तों, जब हम लोग एरेज की मदद से उसे इंप्लीमेंट करने जाएंगे तो थोड़ा कॉम्प्लेक्स कोड बनता है, लेकिन linked list की मदद से वो बहुत इजीली हो जाता है। तो दोस्तों अपने, ठीक है, दोनों data structure के अपने अपने एडवांटेजेस है, अपने अपने डिसएडवांटेजेस है। दोस्तों हमें एफिशिएंटली दोनों को यूज करना है, इसलिए हम लोग सारे पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि linked list किस प्रकार का होता है। इसका इम्प्लीमेंटेशन तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। आपकी जो भी दोस्त डेटा स्ट्रक्चर्स और एल्गोरिदम पढ़ रहे हैं उनके साथ इस कोर्स की playlist को ज़रूर शेयर करना। हमें Instagram पे फॉलो करना मत भूलना। साथ ही साथ दोस्तों हमारा एक Telegram channel भी है जिसका नाम Tech Blooded ही है। मैंने description में भी लिंक दिया है, आप वहीं से भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों खास बात, अगर आपने अभी तक हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो जल्दी से कर देना, क्योंकि हम लोग ऐसे ही बढ़िया बढ़िया वीडियोस डेली लाते ही रहते हैं। दोस्तों मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।